नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Tata Punch EV के बारे में और Citroen E C three के बारे में। ये दोनों गाड़ियां लगभग दिखने में एक जैसी लगती हैं और ये दोनों सेम प्राइस ब्रैकेट में फॉल करती हैं और इनका जो डिजाइन है, इनका जो कैटेगरी है वो बिल्कुल सेम है। तो मैं आज आपको बेसिक डिफरेंसेस बताऊंगा इन दोनों गाड़ियों के अंदर आपको क्या कुछ देखने को मिल जाते हैं, इनमें चार्जिंग की टाइम आपको क्या कुछ देखने को मिलती है, बैटरी ऑप्शन क्या देखने को मिलते हैं और ये दोनों गाड़ियां आपकी एंट्री लेवल ईवी सेगमेंट की बहुत जबरदस्त दावेदारी पेश करती हैं। यहाँ पर सिट्रॉन की ये अकेली जो है वो ईवी कार है, लेकिन टाटा की ये चौथी ईवी कार है जिसमें कि पहले से टियागो, टिगोर और नेक्सॉन आपको ईवी में देखने को मिल जाते हैं। टाटा की पंच ईवी लेटेस्ट एडिशन है टाटा के ऑलरेडी इलेक्ट्रिक लाइनअप में और यहाँ पर ये गाड़ी आपकी माइक्रो एसयूवी इलेक्ट्रिक हो जाती है। यहाँ पर इसके अंदर बहुत सारे नए फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं और सबसे क्लोजेस्ट कंपेटिटर इसका जो है वो Citroen E C three आपकी है साइज और प्राइसिंग के मामले में। अब एक एक करके हम इन दोनों गाड़ियों को कंपेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि आपको इन दोनों गाड़ियों में क्या कुछ करके देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हो दोनों के डायमेंशंस को मैंने कंपेयर किया है। Tata Punch EV की लेंथ तीन आठ पाँच सात मिलीमीटर है जबकि सिट्रॉन की तीन नौ आठ एक है। विड्थ सत्रह सौ बयालीस है, सिट्रॉन की विड्थ जो है सत्रह सौ तैंतीस है, हाइट सोलह सौ तैंतीस और उसकी सोलह सौ चार है। व्हील बेस चौबीस सौ पैंतालीस और उसका पच्चीस सौ चालीस है और बूट स्पेस जो है तीन सौ छियासठ लीटर्स का है जिसमें चौदह लीटर्स का आपका फ्रंक स्टोरेज भी है और यहाँ पर Citroen E C three का बूट स्पेस तीन सौ पंद्रह लीटर्स है। Citroen E C three बेशक लंबी है आपकी Tata Punch EV से, लेकिन पंच ईवी आपकी वाइडर है। Citroen E C three के पास में ज्यादा लंबा व्हील बेस है क्योंकि इसके पास में ज्यादा लेंथ हमें देखने को मिल जाती है। अगर यहाँ पर बूट स्पेस की बात करें तो Tata Punch EV न केवल ज्यादा लगेज एरिया प्रोवाइड करती है बैक में, बल्कि चौदह लीटर्स का स्टोरेज भी यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिल जाता है अंडर the bonnet. उसके बाद में अगर दोनों के इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन की बात करें तो यहाँ पर पंच ईवी में आपको दो ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, लेकिन सिट्रॉन ईवी में आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन देखने को मिलता है। पंच ईवी में आपके दो मीडियम रेंज और लॉन्ग रेंज के नाम से आते हैं जिसमें कि आपका पच्चीस किलोवाट आवर और पैंतीस किलोवाट आवर का बैटरी पैक आपको देखने को मिलता है। अगर मैं मीडियम रेंज की बात करूं यानी कि स्टैंडर्ड की, तो वहां पर आपको बयासी बी एच पी की पावर और एक सौ चौदह न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क देखने को मिल जाता है और तीन सौ पंद्रह किलोमीटर की कंपनी यहाँ पर रेंज क्लेम करती है। अगर मैं लॉन्ग रेंज की बात करूं तो पैंतीस किलोवाट आवर का बैटरी पैक में आपको एक सौ बाईस बी एच पी की पावर और एक सौ नब्बे न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क देखने को मिलता है और चार सौ इक्कीस किलोमीटर की कंपनी यहाँ पर रेंज जो है वो क्लेम करती है। Citroen E C three में आपका इन दोनों के बीच में उनतीस पॉइंट दो किलोवाट आवर का बैटरी पैक देखने को मिलता है जिसमें सत्तावन बी एच पी की पावर है जो काफी कम है। I don't know why उन्होंने किस तरीके से डिजाइन किया है, लेकिन यहाँ पर टॉर्क जो है वो ठीक ठाक है, एक सौ तिरालीस न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क है और तीन सौ बीस किलोमीटर की रेंज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। उसके बाद में अगर बात करें दोनों ही पंच ईवी में और ई सी थ्री में आपको इक्वल चार्जिंग टाइम देखने को मिल जाता है जब आप पचास किलोवाट के डी सी चार्जर से फास्ट करते हो। पंच ईवी के कस्टमर्स को पचास हजार रुपया एक्स्ट्रा देना पड़ेगा seven point two kilowatt A C fast charger के लिए चार्जिंग टाइम को कम करने के लिए। ई सी थ्री यहाँ पर आपको केवल three point three kilowatt hour के बैटरी चार्जर के साथ में आपको देखने को मिलती है, जो कि इसको दस घंटे लेता है दस परसेंट से सौ परसेंट करने के लिए। अब यहाँ पर एक बार कंपेयर कर लेते हैं दोनों गाड़ियों को कि यहाँ पर क्या कुछ चार्जिंग टाइम आपको देखने को मिल जाता है। तो आप इस टेबल में देख सकते हो पंच ईवी में आपका मीडियम रेंज में डीसी चार्जर छप्पन मिनट में यानी कि एक घंटे में पूरी गाड़ी को चार्ज कर देगा और सेवन पॉइंट टू में आपका साढ़े तीन घंटे में चार्ज होगी गाड़ी और three point three kilowatt hour के चार्जर के साथ में आपकी साढ़े नौ घंटे में चार्ज होगी। लॉन्ग रेंज में अगर आप करोगे तो वही डीसी चार्जर एक घंटे में चार्ज करेगा, सेवन पॉइंट टू वाला पांच घंटों में चार्ज करेगा और थ्री पॉइंट थ्री किलोवाट वाला आपका थर्टीन पॉइंट फाइव आवर्स में चार्ज करेगा। जबकि Citroen E C three में डीसी चार्जर उतना ही टाइम लेगा, सेवन पॉइंट टू वाला आता नहीं है और three point three kilowatt hour वाला साढ़े दस घंटे लेगा। अगर यहाँ पर फीचर्स की बात करें तो Tata Punch EV के पास में डेफिनेटली जो है यहाँ पर आपको ज्यादा फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। बहुत लंबी लिस्ट है। यहाँ पर आपको auto L E D headlights, connected L E D D R L, front L E D fog lamp, सोलह इंच के alloy wheels, leatherette seat seat upholstery, ten point two five inch का touch screen with wireless Android Auto and Apple CarPlay, ten point two five inch का digital driver display, six speaker sound system, wireless phone charging, automatic A C, ventilated front seats, air purifier, height adjustable driver seat, electrically adjustable and auto fold O R V Ms, cruise control, push button start stop, sunroof, rain sensing wipers, six airbags, three sixty degree camera, electronic parking brake with auto hold, electronic stability control, A B S with E B D, T P M S जैसे फीचर्स तमाम आपको देखने को मिलते हैं। मतलब फीचर्स के मामले में टाटा ने कसम खा ली है कि निचोड़ के रख देंगे किसी भी कॉम्पिटिटर को। उसके बाद में ई सी थ्री की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर हेलोजन हेडलाइट आती है, एल ई डी डी आर एल आते हैं, पंद्रह इंच के अलॉय व्हील आते हैं, फैब्रिक सीट आती है आपकी, टेन पॉइंट टू इंच का टच स्क्रीन आता है जो कि wireless Android Auto Apple CarPlay के साथ में, सेमी डिजिटल ड्राइवर डिस्प्ले आता है, फोर स्पीकर साउंड सिस्टम आता है, उसके साथ साथ मैनुअल ए सी आता है, हाइट एडजस्ट ड्राइवर सीट आती है, इंटरनली एडजस्टेबल ओ आर वी एम आता है, dual front airbags, rear parking sensor और A B S with E B D आपको देखने को मिल जाता है। Tata Punch EV के अंदर आपको ऐसे ऐसे फीचर्स ऑफर होते हैं जो ज्यादा कंफर्ट प्रोवाइड करते हैं ई सी थ्री के मुकाबले और कुछ फीचर्स तो ऐसे हैं जो कि एक सेगमेंट अबव से हमें देखने को मिल जाते हैं। पंच ईवी बिल्कुल स्टैंड आउट करती है as the only electric micro S U V इस साइज की, जो ऐसे फीचर्स जैसे कि वेंटिलेटेड फ्रंट सीट्स और three sixty degree camera offer करती हो। अगर बेस पैक वेरिएंट देखा जाए पंच ईवी का तो दस लाख निन्यानवे हजार रुपए से शुरू हो जाता है, जो कि बासठ हजार रुपए कम है आपकी base spec E C three के मुकाबले, जिसके अंदर आपको L E D headlight, cooled glove box, automatic A C, air purifier और मल्टी मोड रीजनरेटिव ब्रेकिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर एक कमाल की बात यह है कि ये फीचर्स आपको ई सी थ्री के टॉप वेरिएंट में भी देखने को नहीं मिलते हैं, जो कि तेरह लाख रुपए प्राइस करी गई है। टाटा की माइक्रो इलेक्ट्रिक एस यू वी काफी सेफ्टी फीचर्स ऑफर करती है, जैसे कि छह एयरबैग, टी पी एम एस जैसे आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर ई सी थ्री में आपको बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो कि आपके कंप्लीटली मिसिंग है, जैसे कि automatic A C, rear parking camera, जो आज की डेट में ई सी थ्री से कम पैसे वाली गाड़ियों में भी आपको देखने को मिल जाता है।
और फाइनली अब अगर दोस्तों इन दोनों के प्राइसेस को देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि टाटा की पंच ईवी में आपको दस लाख निन्यानवे हजार रुपए से लेकर पंद्रह लाख उनचास हजार रुपए आपको एक शोरूम देखने को मिलता है और ई सी थ्री आपका ग्यारह लाख इकसठ हजार रुपए से शुरू होकर तेरह लाख रुपए तक जाता है। तो यहाँ पर ये कुछ करके आपको प्राइसेस देखने को मिल जाते हैं। वर्डिक्ट की अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो आपकी टाटा पंच ईवी न केवल एक वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन निकल के आई है, बल्कि इसके अंदर कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो कि आपको इसके ऊपर वाली सेगमेंट की गाड़ियों में देखने को मिलते हैं और किसी किसी में तो नहीं भी देखने को मिलते हैं। यहाँ पर इसके पास में दो बैटरी पैक के ऑप्शंस आते हैं, मल्टीपल चार्जर के ऑप्शंस आते हैं। तो डेफिनेटली मतलब जिसको ये मन है कि एक ईवी गाड़ी लेनी है तो पंच ईवी ना समझ में आने का कोई सवाल ही नहीं उठता। और यहाँ पर टॉप स्पेक अगर हम ई सी थ्री का देखेंगे तो वहां पर भी कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो कंप्लीटली मिसिंग हैं, जो कि इसके बेस वेरिएंट से ही पंच में हमें देखने को मिल जाते हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इसके अंदर आपको उनतीस किलोवाट आवर का बैटरी पैक देखने को मिलता है, फिर भी जो रेंज है वो तीन सौ बीस किलोमीटर की ही है, जबकि पंच में आपको मैक्सिमम रेंज जो देखने को मिल जाती है वो आपकी चार सौ इक्कीस किलोमीटर है। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस हो जाता है और एक बहुत बड़ा फैक्टर हो जाता है खासकर एक ईवी गाड़ी के लिए कि यहाँ पर आपको ये देखने को नहीं मिल रहा है रेंज वाला ऑप्शन। आपके इसके बारे में क्या व्यूज हैं, आप क्या सोचते हैं, जरूर कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा और बताइएगा कि अगर आपको ईवी लेनी हो तो कौन सी दोनों में से आप पसंद करना चाहोगे। Thank you so much for watching this video. इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।